हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आपका अगर आपने UPSSSC PET का फॉर्म डाल रखा है तो UPSSSC PET के बारे में आप लोगों ने अच्छे खासा अच्छा खासा अध्ययन कर लिया होगा, आपने उसका क्या सिलेबस पढ़ लिया होगा, आपने हो सकता है कहीं पे बैच ले लिया हो, ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं भी ले सकते हैं आप। और अगर आपने ऑनलाइन ऑफलाइन बैच ले लिया है और अगर आप कोई भी टॉपिक कवर कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, आप हमारे इस चैनल से जुड़ जाइए। जो टॉपिक आप कवर कर रहे हैं, जो टॉपिक आप पढ़ के आ रहे हैं, उसका प्रैक्टिस यहाँ पे मार सकते हैं। आज से ही ये सीरीज स्टार्ट की जा रही है। आज की पहली टॉपिक जो होगी वो क्या होगी, तो पहला टॉपिक जो हमारा होगा वो होगा UPSSSC practice set PDF, संविधान का सभा का इतिहास और संविधान सभा के बारे में। आज के बारे आज का जो टॉपिक होगा यही होगा, इसी के बारे में प्रश्न दिए जाएंगे और लास्ट में आपसे एक प्रश्न पूछा जाएगा जो आपको कमेंट सेक्शन में आके बताना है। फिर हमें लगेगा कि हाँ, आप भी अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं। तो चलिए देखिए, यहाँ पे दिया हुआ है कि पीडीएफ, तो पीडीएफ की आप चिंता बिल्कुल मत कीजिए, आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे आ सकते हैं, वहाँ पे आइए। आपको क्या करना है, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारे यूट्यूब टेलीग्राम चैनल की लिंक दी हुई है, उसे छूकर आप ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पे आपको ये सारा पीडीएफ मिल जाएगा। वहाँ से आप अपनी प्रैक्टिस बाद में भी कर सकते हैं या अभी तो कर ही रहे हैं, ठीक है। अगर आपने संविधान सभा का इतिहास या संविधान सभा के बारे में पढ़ रखा है तब तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं पढ़ रखा है तो कोई बात नहीं। आप अगर ये पूरा प्रश्न देख रहे हैं तो मेरे मेरा दावा है कि आप ये पूरा प्रश्न देखने के बाद आपसे कोई प्रश्न संविधान सभा संविधान सभा के इतिहास से नहीं छूटने वाला है। मतलब अभी पूरा कवर नहीं हुआ, लेकिन जहां तक कवर हुआ वहां तक आपसे कोई प्रश्न नहीं छूटेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना समय लगाए, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे दिया हुआ है प्रथम प्रश्न, प्रथम प्रश्न दिया हुआ है, एक मिनट, ये यहाँ पे आ जा रहा है, हाँ ये दिया हुआ है प्रथम प्रश्न दिया है, प्रथम बार संविधान की मांग कब की गई। तो यहाँ पर देखिए क्या दिया हुआ है, प्रथम बार संविधान की मांग कब की गई। तो दोस्तों आपको लगाना है कब, उन्नीस सौ पंचानबे में की गई। प्रथम बार संविधान की मांग कब की गई, तो उन्नीस सौ पंचानबे में की गई। और लगे हाथ दूसरा प्रश्न देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि प्रथम बार संविधान की मांग किसने की, तो प्रथम बार संविधान की मांग किसने की थी, बाल गंगाधर तिलक जी ने की थी। अगर आपसे एक प्रश्न और पूछ ले कि बाल गंगाधर तिलक ने किस विधेयक के द्वारा संविधान की मांग की थी, तो यह मांग की थी स्वराज विधेयक के द्वारा। प्रथम बार बाल गंगाधर तिलक ने प्रथम बार बाल गंगा तिलक बाल गंगाधर तिलक ने संविधान की मांग की थी, भारत के संविधान की मांग की थी, ठीक है। इतना तो आपको समझ में आ ही गया होगा। चलिए अगला प्रश्न दिया हुआ है कि यह कथन एक मिनट, वही दिक्कत फिर आ गई। हाँ, यह कथन किसका है कि भारत भा, भारत का संविधान भारतीयों के द्वारा बनना चाहिए? यह कथन किसका है कि भारत का संविधान भारतीयों के द्वारा बनना चाहिए? तो यह संविधान है महात्मा गांधी का। ऑप्शन नंबर सी आपका सही होगा कि महात्मा गांधी ने कहा था यह कथन कि भारत का संविधान भारत, भारत का संविधान भारतीयों के द्वारा बनना चाहिए। कब कहा था? तो 1922 में कहा था। ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना है। अब आपसे प्रश्न इसी सब टाइप का पूछेगा, एक कथन दे देगा, पूछ लेगा कि बताओ यह कथन किसका है, तो आपने इतना डीप तो पढ़ नहीं रखा है तो आप फंस सकते हैं। तो इसीलिए आपको याद रखना है कब इसको बोला गया था, तो 1922 में महात्मा गांधी ने कहा था कि भारत का संविधान भारतीयों के द्वारा ही बनना चाहिए। अब अगला प्रश्न आपके सामने आ गया कि नेहरू रिपोर्ट कब आया? नेहरू रिपोर्ट कब आया? तो नेहरू रिपोर्ट जो आया था वो आया था 1928 में। एक मिनट, कब आया था? तो 1928 में दोस्तों आया था। आपको याद रखना है इसमें कितने सदस्य थे। अगर आपसे पूछ ले कि नेहरू रिपोर्ट में कितने सदस्य थे तो 9 सदस्य थे। उसका अध्यक्ष कौन था? तो नेहरू गांधी जी के पिताजी थे मोतीलाल गांधी। ठीक है, अगर पूछ ले कि इसमें कितने प्रकार के मौलिक अधिकारों की बात की गई थी तो इसमें 19 प्रकार के मौलिक अधिकार की बात की गई थी। अगर सदस्य पूछे तो कितने थे? 9 सदस्य थे। अगर अध्यक्ष पूछ ले तो मोतीलाल नेहरू थे। आपको ये याद रखना है, आपसे कुछ भी पूछ सकता है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 5, आप पूरा विश्वास रखिए कि अगर ये पूरा वीडियो देख के जाएंगे, अगर आप 10 प्रश्न देख के जा रहे हैं तो आपके 50 प्रश्न यहीं पे तैयार हो जाएंगे। बस आप इस वीडियो में बने रहिए। ठीक है, अगला प्रश्न दे रहा है, यह प्रस्ताव किसने रखा था कि भारतीय संविधान का निर्माण संविधान सभा द्वारा होना चाहिए? वो तो आपको पता चल गया कि महात्मा गांधी ने कहा था कि भारत का संविधान भारतीयों के द्वारा बनना चाहिए। लेकिन अगला प्रश्न क्या कह रहा है, देखिए यहाँ पे अगला प्रश्न कह रहा है भारतीय संविधान का निर्माण संविधान सभा के द्वारा होना चाहिए। यह कथन किसने कहा था? तो यह कथन किसने कहा था? एम एन रॉय राव ने कहा था। एम एन राव ने कहा, ओ सॉरी राव नहीं रॉय है, एम एन रॉय ने कहा था। ठीक है, आपको ये याद रखना है। ठीक है दोस्तों, ये आपको क्या करना है, याद रखना है। और अगर पूछ लें कि कब कहा था तो 1934 में कहा था। 1934 में कहा था, किसके तहत? तो स्वराज पार्टी के तहत। और कब कहा था? तो रांची अधिवेशन में कहा था। तो 1934 में एम एन रॉय ने स्वराज पार्टी से रांची अधिवेशन में यह कहा कि भारत का निर्माण, भारत के संविधान का निर्माण, भारत के संविधान का निर्माण संविधान सभा के द्वारा होना चाहिए, ना कि एक दो लोग मिलके बना सकें। जैसे कि नेहरू जी ने, अभी आपने देखा नेहरू जी और उनके पिताजी मोती जी ने यह कितने 9 सदस्यों में मिलकर बना दिया था। यही पूरे आपस में आपस के 9 लोग थे। तो उसमें ये उन लोगों को बुरा लगा तो उन लोगों ने यह कहा कि नहीं, इसमें क्या करना चाहिए, ये संविधान सभा एक बननी चाहिए जिससे हम सबको समान अधिकार दे सकें। अगला क्वेश्चन, अंग्रेजों द्वारा यह कब हुआ, पारित हुआ कि भारतीय अपना संविधान बना सकते हैं? आपसे ये भी पूछ सकता है कि अंग्रेजों ने ये कब कहा कि भारतीय अब अपना संविधान बना सकते हैं, तो यह बोला गया था अगस्त 1940 में। कब बोला गया था? तो अगस्त 1940 में बोला था। और इसी समय क्या हुआ था? अगस्त प्रस्ताव आया था। इसी समय क्या हुआ था? अगस्त प्रस्ताव आया था। अब आज से पूछ ले कि अगस्त प्रस्ताव जब आया उस समय वायसराय कौन था? तो उस समय वायसराय कौन था? तो उस समय का वायसराय था लॉर्ड लिन लिथगो। कौन? Lord Linlithgow. Lord Linlithgow, हमारे साथ बोलिए लॉर्ड लिन लिथगो। अगस्त प्रस्ताव जब आया तो उस समय वायसराय कौन था? तो लॉर्ड लिन लिथगो आया, लिथगो था। आपको ये याद रखना है। और अगस्त 1940 में ही अंग्रेजों ने कहा था कि भारतीय अब अपना संविधान बना सकते हैं। लेकिन आपके मन में एक बात उठ रही होगी, सर अगर अंग्रेजों ने कह दिया था 1940 में ही, तो फिर अपने यहाँ का संविधान 1946 में बन के क्यों तैयार हुआ? तो इसका भी कारण था, उस समय अपने यहाँ के लोग दो समुदायों में बढ़ चुके थे, एक मुस्लिम लीग बन चुका था और एक हमारा था। तो इसके कारण से वो लोग, मुस्लिम लोग, अलग देश अलग संविधान की मांग कर रहे थे, तो इसलिए यह कार्य रुक गया था। धीरे धीरे करके आपको समझाते हैं। देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है, संविधान सभा किसके अनुशंसा पर बनी? संविधान सभा किसके अनुशंसा पर बनी? अनुशंसा मतलब होता है रिकमेंडेशन। रिकमेंडेशन मतलब होता है क्या कि यह किसके कहने पर, किसके दबाव पर या किसके कहने पर या किसके आ, आ, मतलब समझ लो अनुशंसा पर बनी। तो यह था 1946 का जो मिशन था, कैबिनेट मिशन। 1946 के कैबिनेट मिशन के आधार पर भारतीय सभा बनी। 1946 के आधार पर भारतीय सभा बनी। अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ है कि अगला प्रश्न दिया हुआ है, संविधान सभा का विचार किसका था? संविधान सभा का विचार किसका था? अगर आपसे पूछ ले तो संविधान सभा का विचार भी कब किसका था? तो M N Rao, M N Roy का था। सॉरी यहाँ पे टाइम मिस्टेक हो गया, तो एम एन रॉय का था। और एम एन रॉय ने ही कब कहा था, कब ये अपना विचार प्रकट किया था? तो 1934 में एम एन रॉय ने यह प्रस्ताव रखा था, यह विचार रखा था कि भारत का एक अलग संविधान होना चाहिए। ठीक है, अब चलिए यहाँ पे देखते हैं कि संयुक्त भारत के संविधान का, संविधान सभा में सदस्यों की संख्या कितनी थी। एक मिनट, यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे बोला गया है संयुक्त भारत, ये यहाँ पे आप देखिए तो ये क्या बोला गया है, संयुक्त भारत, ना कि भारत के बारे में बात किया जा रहा है। संयुक्त का मतलब पाकिस्तान और भारत तब एक था। उस समय संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो कितनी थी? 389। जितना ज़्यादा आपको लगे क्या 389, तीन सौ नवासी संख्या, जनसंख्या, ओ सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो तीन सौ नवासी थी उस समय। आपको ये याद रखना है। अब वहीं पे नीचे आपसे अगर पूछ लिया जाए भारत के संविधान सभा में सदस्यों की संख्या कितनी थी, तो भारत में संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी थी? तो 299 मतलब दो सौ निन्यानवे थी। कितनी थी? दो सौ निन्यानवे थी। आपको ये याद रखना है। अगर संयुक्त भारत का पूछ ले तो 389, तीन सौ नवासी, और अगर केवल भारत संविधान सभा का पूछ ले तो आपको बताना है दो सौ निन्यानवे। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। भारत प्रश्न नंबर बारह, संविधान सभा के लिए सदस्य कैसे नियुक्त किए जाते थे? अब आपसे प्रश्न ये ऐसा पूछ सकता है, मैंने तो इस तरह से दे दिया है, लेकिन ये आपसे पूछ लेगा ऑप्शन ए सही है, ऑप्शन बी सही है, ऑप्शन ए और बी दोनों सही हैं, ऑप्शन ए और बी दोनों गलत हैं। इस प्रकार से वह पूछ भी, इस प्रकार से भी पूछ सकता है। कोई बात नहीं, यहाँ पे बोल रहा है कि सदस्य कैसे नियुक्त किए जाते थे, तो आपको यहाँ पे याद रखना है कि सदस्य जो हैं वो निर्वाचित भी, भी किए जाते थे और मनोनयित, मनोनयन भी, मनोनीत भी किए जाते थे। ठीक है, ये आपको याद रखना है। क्या निर्वाचन भी इनका होता था और मनोनयन भी होता था, आपको ये याद रखना है। इसका ऑप्शन नंबर आपका सी सही होगा, दोनों के द्वारा होता था। किन के द्वारा होता था? दोनों के द्वारा होता था। अब आप यहाँ पे अगला प्रश्न देखिए, लिखा है संयुक्त भारत के संविधान सभा। एक मिनट, फिर आप देख लीजिए यहाँ पे क्या बोला, ये बोला संयुक्त भारत के संविधान सभा में चीफ कमिश्नरी से कितने सदस्य आते थे। तो संयुक्त भारत यानी भारत और पाकिस्तान दोनों को मिलाकर बात कर रहा है, तो उस समय चीफ कमिश्नरी से कितने लोग आते थे, तो आपको याद रखना है कितने, चार लोग आते थे, चार सदस्य चीफ कमिश्नरी या फिर नाम बदल के वो ब्रिटिश कमिश्नरी से पूछ सकता है। तो आपको बिल्कुल घबराना नहीं है, चाहे चीफ कमिश्नरी पूछे चाहे ब्रिटिश कमिश्नरी पूछे। कितने सदस्य आते थे? चार सदस्य आते थे। किस में आते थे? संयुक्त भारत में। एक मिनट, किस में आते थे? संयुक्त भारत के संविधान सभा में। अब यहाँ पे दिया हुआ है संविधान सभा में निर्वाचन जनसंख्या किस दर पर होती थी। आप देखिए एक से एक एक नंबर के क्वेश्चन आपसे पूछ रहे हैं, ये पीसीएस लेवल तक जा सकता है, लेकिन आपको क्या करना है, अभी पेट की तैयारी करनी है। आप पेट के लिए प्रिपेयर हो जाइए, फिर उसके बाद आप पीसीएस बन सकते हैं, आईएएस बन सकते हैं, जो बनना चाहे, राष्ट्रपति, डीएम, अमेरिका के राष्ट्रपति, सूडान का, जहाँ के बनना चाहे तहाँ के आप बन सकते हैं, कोई बात नहीं। चलिए देखते हैं अगला दिया हुआ है, संविधान सभा में निर्वाचन जनसंख्या किस दर पर होती थी। तो आपको ये याद रखना है कि 10 लाख प्रति 10 लाख दर पर एक सीट का निर्धारण किया जाता था। कितने? 10 लाख सदस्यों पर एक सीट का निर्धारण किया जाता था। जहां पर 10 लाख जनसंख्या होती थी वहां पर एक सीट निर्धारण की जाती थी। ठीक है, अगला प्रश्न दिया हुआ है, संविधान सभा के सदस्यों का निर्वाचन कैसे होता था।
आपको यहाँ पे दिया हुआ है प्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष, दोनों, दोनों नहीं। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि इनका चुनाव कैसा होता था, तो अप्रत्यक्ष होता था। कैसा होता था? अप्रत्यक्ष। ऑप्शन नंबर बी ही सही है और बी ही सही रहेगा आपके एग्जाम में, आपको ये याद रखना है। जैसे ये प्रश्न पूछे आप तुरंत बी मार दीजिएगा, बिना सोचे और बिना विचारे, ठीक है। यहाँ पे पूछ रहा है मतदाता की उम्र क्या होती थी, तो 18 तो अभी है भाई साहब, 18 अभी है, तो 18 के लिए हम लोग ज़्यादा कोशिश नहीं करेंगे। उस समय उम्र कितनी होती थी? 21, 21 साल होती थी। पहले उम्र कितनी होती थी? 21 साल होती थी, ठीक है। अगर आपसे अब मतदाता से वो और भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि मतदाता की योग्यता क्या होनी चाहिए थी, तो वो कर देता हो। उसके पहले पहला क्या होता था, एक मिनट, पहला क्या होना चाहिए? कर देना चाहिए। नंबर दो, शिक्षित होना चाहिए। क्या शिक्षित होना चाहिए? नंबर तीन, उसके पास थोड़ी बहुत यहाँ की संपत्ति होनी चाहिए। क्या संपत्ति होनी चाहिए? आपको ये याद रखना है कि वो क्या कर देना चाहिए, वो कर देता हो, शिक्षित होना चाहिए और उसके पास संपत्ति होनी चाहिए, ये उनकी योग्यता होती थी मतदाताओं की। अगला प्रश्न दिया हुआ है कि भारत संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? तो भारत देखिए यहाँ पे संविधान सभा की संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी, तो आप लोगों को बिल्कुल याद होगा, ये बहुत छोटा सा प्रश्न है, हर बार पूछा जाता है। 9 दिसंबर 1946 ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 ईस्वी में हुई थी। अगर आपसे दूसरी बैठक पूछ ले तो दूसरी बैठक 11 दिसंबर 1946, और अगर आपसे तीसरी बैठक पूछ ले तो तीसरी बैठक हुई थी 13 दिसंबर 1946। ये आपको रट लेना है, ध्यान में रख लेना, दो दो दिन का अंतराल है, आप समझ लेंगे तो बहुत है, याद करने की बात दूर है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 में बोल रहा है आपसे कि संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? संविधान सभा का उस समय अस्थायी अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया था? तो S N Sinha, doctor Sachchidanand Sinha को उस समय क्या नियुक्त किया गया था? तो इन्हें अस्थायी सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया था, आपको ये याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। आगे दिया हुआ है कि 19 नंबर प्रश्न में दिया हुआ है संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया? तो भारतीय संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था? तो बी एन राव को। किसको? बी एन राव को संवैधानिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया। अगर आपसे पूछ ले कि बी एन राव का पूरा नाम क्या है, तो बेनेगल नरसिम्हा नरसिंह राव।
बेनेगल नरसिंह राव। आपको ये याद रखना है, आपसे पूछ भी सकता है। अगला प्रश्न दिया हुआ है, संविधान सभा ने अपना कार्य करना कब शुरू किया? आपसे ये प्रश्न इम्पॉर्टेंट है, जो जो आपके इम्पॉर्टेंट है वो मैंने लिखा है। ज़्यादा आपके झमेले में नहीं पड़ा हूँ मैं, छोटे मोटे प्रश्न तो लाए ही नहीं हैं, क्योंकि आप, मैं जानता हूँ कि वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है, तो उस पर चर्चा करने से क्या फ़ायदा, वो तो चर्चा में ही बात उसकी हो जाया करेगी। तो अभी आप क्या देखिए, क्वेश्चन नंबर 20, संविधान सभा ने अपना कार्य कब शुरू किया था? तो संविधान सभा ने अपना कार्य तीसरी बैठक कब, तीसरी बैठक 13 दिसंबर 1946 ईस्वी में शुरू किया था। कब शुरू किया था? तो 13 दिसंबर 1946 में शुरू किया था। अगर आपसे पूछ ले कि प्रथम बैठक में, ये बताओ प्रथम बैठक में किन किन ने भाग नहीं लिया था? अगर आपसे पूछ ले प्रथम बैठक में किस किस ने भाग नहीं लिया था, तो इसमें भाग किसने नहीं लिया था? तो प्रथम बैठक में भाग देसी रियासतों ने नहीं लिया था, देसी रियासत के जो राजा थे उन्होंने भाग नहीं लिया था, और मुस्लिम लीग ने भाग नहीं लिया था। दो लोगों ने भाग नहीं लिया था, मुस्लिम लीग ने और देसी रियासतों ने भाग नहीं लिया था। अगर पूछ ले कि बताओ कि अ, 9 दिसंबर 1946 को जो प्रथम बैठक हुई थी उसमें सदस्यों की संख्या कितनी थी जिन्होंने भाग लिया था? तो उसमें भाग लिए सदस्यों की संख्या थी 211, 211 सदस्य आए थे। अगर पूछा जाए कि प्रथम बैठक कहाँ हुई थी, तो संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में हुई थी, संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में हुई थी। आपको ये याद रखना, ये आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपसे पूछ ले कि प्रथम बैठक 11 दिसंबर 1946 को, 11 दिसंबर 1946 को दो उपाध्यक्ष कितने बनाए गए, तो उपाध्यक्ष कितने बनाए गए थे? दो उपाध्यक्ष बनाए गए थे। अगर आपसे पूछ ले दोनों उपाध्यक्ष के नाम बताओ, तो दोनों उपाध्यक्ष के नाम क्या थे? एच सी मुखर्जी, पहले अध्यक्ष का नाम, उपाध्यक्ष का नाम एच सी मुखर्जी, दूसरे का नाम बी टी कृष्णाचारी, दूसरे का नाम बी टी कृष्णाचारी। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न 21वां नंबर प्रश्न, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये आप स्वयं खुद कर लेकर आओगे और कमेंट सेक्शन में बताओगे कि इसका उत्तर क्या होगा। म्यांमार के संविधान सभा में भारत से किसको संवैधानिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया? एक मिनट फिर से सुनिए, म्यांमार के संविधान सभा में सभा में भारत से किसको संवैधानिक सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया? तो आप क्या बताएंगे? आपको आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों, आपको अगर ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, अपने दोस्त तक, दोस्तों तक पहुंचाओ, उनको भेजो, देखो कि अपना ज्ञान जांच करो कि आपने संविधान पढ़ा तो संविधान में कितना पढ़ा, क्या पढ़ा।
अब उसके बारे में जब आप जान जाएंगे, वो आप वीडियो देखेंगे तो अपनी तुलना कर पाएंगे, आप उनसे इन सब तरह के प्रश्न को पूछ सकते हैं और जब आपको आएगा तो आपके लिए पेट एक हलवा सा लगेगा। ठीक है दोस्तों, तो अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।